Paratha तो आपने बहुत टाइप के खाए होंगे, बनाए होंगे, लेकिन शायद ही इस टाइप का पराठा बनाए होंगे। नमस्कार, मैं संयुक्ता cooking fanatic चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी भेलपूरी पराठा का रेसिपी, साथ में एक बहुत ही चटपटा प्याज का सलाद भी शेयर करूंगी। तो आइए ये रेसिपी देख लेते हैं। सबसे पहले एक बड़ा वाला बाउल लेंगे, उसमें एक कप आटा और इसमें डाल देंगे नमक और डाल देंगे इसमें दो टेबलस्पून हम तेल डाल देंगे। अच्छे से तेल से हम इसे बॉयल दे लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद हम इसे थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के नॉर्मल जैसे आटा गूंदते हैं पराठा के लिए, उस तरीके का आटा हम गूंद लेंगे। आटा हमारा रेडी है, अच्छे से इसे गूंद लिया है और इसे ढक के साइड में रख देते हैं। तब तक इसका स्टफिंग जो अंदर का स्टफिंग है वो हम रेडी कर लेते हैं। इसके लिए एक बड़ा साइज़ का आलू लिया है, उसको मैश कर लिया है, उबला हुआ आलू, और डाल देंगे बारीक चॉप किया हुआ प्याज एक और हाफ का भुजिया सेव और वन टीस्पून हम देंगे चाट मसाला, दो से तीन बारीक चॉप किया हरी मिर्च और डाल देंगे मुरमुरा एक कप और इसमें डाल देंगे हम हरा धनिया के चटनी और इसमें डाल देंगे हम इमली का चटनी, मीठी चटनी डाल देंगे और इसमें डाल देंगे हम एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार और डाल देंगे नींबू का रस वन टीस्पून और डाल देंगे बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया। बस सारे सामग्री को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो हाथ के साथ ऐसे भी मिक्स कर सकते हैं, हाथ से इस अच्छे से मिक्सड हो जाएंगे। ये मिक्सड हो गया, अंदर का स्टफिंग हमारा रेडी है बिल्कुल। तो चलिए इस सैलड के लिए जो प्याज का जो चटपटा सैलड हम बनाएंगे, इसके लिए मैंने दो प्याज का सैलड बनाऊंगी। मीडियम साइज़ का प्याज है, एक प्याज का हमने काट के किस तरीके से इसको काटना है अच्छे से इसका छिलका निकाल लिया, उसके बाद धो लिया है। अब इसको रिंग साइज में काट लेंगे, ये पतले पतले रिंग जैसे हम इसे काट लेंगे। अब इसे खोल देंगे रिंग को इस तरीके से। बहुत ही अच्छा लगता है इस प्याज का सलाद इस पराठा के साथ। आप ज़रूर एक बार ट्राई करना, आपको ज़रूर पसंद आएंगे।
तो सारे रिंग्स को हमने खोल दिया है। अब एक बाउल में पानी लेंगे, उसमें डाल देंगे कुछ आइस क्यूब और उसमें हम डाल देंगे काटे हुए प्याज और इसको हम 10 से 15 मिनट ऐसे रख देंगे। फिर ठंडे पानी में हम इसे डुबो के रखेंगे। तो चलिए 10 मिनट बाद हम दिखा रहे हैं, तो इसको पानी से निकाल लेते हैं। अच्छे से इसका पानी छान लेना इस तरीके से अच्छे से, आप चाहे तो हाथ से भी कर सकते हो। तो एक बाउल में लेकर लेंगे सारे प्याज को और इसमें डाल देंगे हम काला नमक और डाल देंगे हम चाट मसाला और डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, बारीक चॉप किया हरा धनिया और डाल देंगे हम नींबू का रस। बस अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और जो प्याज का सलाद है वो हमारा बिल्कुल रेडी है। तो चलिए Paratha हम बना लेते हैं। इसके लिए छोटा छोटा लोई बना लेंगे, ज़्यादा छोटा नहीं, बस मीडियम साइज़ का आप लोई बनाना। मैंने जो आटा गूंदा था उसमें चार Paratha बनाएंगे। आप अगर ज़्यादा बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से आप ज़्यादा आटा गूंदना। तो चलिए Paratha हम बेल लेते हैं। इसके लिए हम थोड़ा सा सूखा आटा बेलन के ऊपर छिड़का देंगे और हल्का सा इसे थोड़ा सा हम बेल लेंगे, उसके बाद इसे स्टफिंग रखेंगे। तो चलिए जो भेलपूरी का स्टफिंग हमने रखा था अब इसके ऊपर हम रख देते हैं, इस तरीके से रख देंगे और इसे Paratha के शेप में बना लेंगे। खाने में भी बहुत ही चटपटा है ये Paratha. आप बना के एक बार ज़रूर ट्राई करना और अगर अच्छे लगे तो आपके फ्रेंड के साथ शेयर भी करना। इसके हल्के हाथों से, ज़्यादा दबा के इसको बेलना नहीं है, हल्का हाथों से आप इसे पतला करके बेल लेना है। तो चलिए हो चुका है, अब उसे फ्राई कर लेते हैं। गैस के ऊपर पहले से मैंने Paratha तवा रखा था गर्म होने के लिए और दोनों साइड हम अच्छे से इसे सेंक लेंगे। उसके बाद हम तेल से इसे फ्राई कर लेंगे। आँच का मीडियम पर ही रखना। तो चलिए दूसरा साइड में हम इसे तेल लगा देते हैं।
और इसे पलटा देते हैं। पराठा ऑलमोस्ट हमारा रेडी है। तो इसे सर्व कर लेते हैं। इसके साथ में हम सर्व करेंगे जो प्याज का सलाद बनाया था वो सर्व करेंगे और साथ में आप दही भी सर्व कर सकते हो। भेलपूरी पराठा के साथ दही भी अच्छा लगता है। उम्मीद है रेसिपी आप लोगों को ज़रूर पसंद आए होंगे। पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखना।